स्री स्वाई नमस्तू भिहम दर्सकों हर साल मार्ग सिर्स माह में कृष्ण पच की अश्टमी तिथी के दिन काल भैरो जयनती मनाए जाती है इसे काल अश्टमी के नाम से भी जानते हैं पौरारी कथाओं के नुसान मानेता है कि कृष्ण अश्टमी के दिन भागवान सिव अपने भैरो स्वरूप में प्रगठ हुए थे इसलिए इस दिन भागवान सिव के काल भैरो स्वरूप की पूजा कहने की परंपरा है दर्सकों आज हम आपको बताएंगे साल 2023 में काल भैरो जैनती कब है पूजा का सूब मुहुर्त पूजा बिधी और इस दिन की जाने वाले उपायों के बारे में काल भहरो भगवान सिव के रोदर आवतार हैं इसलिए इस दिन भगवान सिव के काल भहरो सरूप के साथ ही सिव पारवती की पूजा कहने से भी उनकी विशेश क्रिपा प्राप्त होती है प्रातह काल इसनान के बाद पूजास्थल में भगवान सीव और माता पार्वती की मुर्ती चोकी पेस्था पित करें और उनका विदिवत पूजन करें इसके बाद काल भहरो को काले तील, उडद और सर्फो का तेल, अबीर, गुलाल, चावल, फूल, सिंधूर और नीले रंग के फुस्प आपित करें इसके बाद भहरो नात की ब्रतकथा पढ़ें इस दिन बहुत से लोग उपवास भी रखते हैं, कालाश्ट मितिती के दिन रात्री में पूजा करने से वनुकामना पूरी होती है क्योंकि भहरो बाबा को तांतरिक देवता भी कहा जाता है, इसलिए इनकी पूजा रात में करने का विधान है मानिता है कि काल भहरो जयनती के दिन किये गए उपाय बहुत ही फलदाई होते हैं और इनकी पूजा से किसी चीच का भाय नहीं रहता तथा जीवन में सम्रिधी आती है काल भहरो जयनती प्रभागवान भहरो को प्रसंद कहने के लिए काले कुत्ते को मेठी रोटी बना कर खिलाएं इससे भागवान भहरो और सनी देव की भी किरपा प्राप्त होती है दर्सको साल 2023 में काल भहरो जयनती 5 दिसंबर 2023 दिन मंगलवार को है पूजा का समय रहेगा रात्री के 11 बचकर 45 मिनट से 12 बचकर 49 मिनट तक 19 मितिथी का आरम होगा चार दिसंबर की राट 9 बचकर 69 मिनट पर 20 मितिथी की समापती होगे 5 दिसंबर की राट 12 बचकर smiling Day